Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा अबाउट एट्रीब्यूशन मॉडल। हम समझेंगे कि एट्रीब्यूशन मॉडल क्या होता है, एट्रीब्यूशन मॉडल कैसे काम करता है और क्या-क्या चीजें होती हैं एट्रीब्यूशन मॉडल के अंदर, राइट। तो सबसे पहले तो ये समझो कि एट्रीब्यूशन होता क्या है। अब देखो, आप google पे हो सकता है बड़ी सारी ads रन कर रहे हो, है ना। सपोज करो आप 10 ads रन कर रहे हो, राइट। सो अब हो सकता है कि एक यूजर को आपकी 4 ads दिखी हो, ठीक है जी, एक यूजर को आपकी 4 ads दिखी हो। सो एट्रीब्यूशन का मतलब है कि आपकी जो कन्वर्जन है, आपकी जो लीड है, आपकी जो सेल है, उसको google कैसे एट्रीब्यूट करे आपके कैंपेन के साथ। फॉर एग्जाम्पल, एक सिंपल एग्जाम्पल लो आप, जैसे आप क्रिकेट में देखते हो कभी-कभी कि बैट्समैन ने शॉट मारा और, अ, पहले विकेट कीपर के पास बॉल गई, बट उससे बॉल छूट गई और फर्स्ट स्लिप में कैच हो गई, राइट। तो अब क्या कहा जाए, किसने कैच लिया? क्या फर्स्ट स्लिप ने कैच लिया या विकेट कीपर ने कैच लिया? किसने कैच लिया? ठीक है। सो अब आप मान लो कहते, कहते हो कि नहीं जी फर्स्ट स्लिप ने कैच किया है, मतलब आपने जो सेल थी, आपने जो कैच थी, उसको किसे एट्रीब्यूट किया है? फर्स्ट स्लिप को, ना कि विकेट कीपर को। सिमिलरली आप बड़े सारे कैंपेन्स रन कर सकते हो और हो सकता है एक यूजर मल्टीपल ads पे क्लिक करे, सो क्रेडिट किसको मिले? क्या फर्स्ट कैंपेन को क्रेडिट मिले या सेकंड कैंपेन को क्रेडिट मिले या थर्ड कैंपेन को क्रेडिट मिले, है ना, किस कैंपेन को क्रेडिट मिले? So that is attribution. So अगर आप टूल्स एंड सेटिंग्स पे जाओगे और, अ, आप सर्च एट्रीब्यूशन पे जाओगे तो आप एट्रीब्यूशन के डेटा देख सकते हो। यहां पे आपको एक चीज दिखेगी, एट्रीब्यूशन मॉडलिंग, ठीक है। अगर आप एट्रीब्यूशन मॉडलिंग पे जाते हो तो यहाँ पे आप अपना कैंपेन सेलेक्ट कर सकते हो या एड ग्रुप सेलेक्ट कर सकते हो या कीवर्ड सेलेक्ट कर सकते हो और उस हिसाब से आप देख सकते हो कि इसका एट्रीब्यूशन मॉडल क्या था। अलग-अलग जो एट्रीब्यूशन मॉडल है उस हिसाब से आप डेटा देख सकते हो। सो, कितने टाइप के एट्रीब्यूशन मॉडल होते हैं? सबसे पहले देखो होता है जो सबसे ज्यादा फेमस है वो है लास्ट क्लिक एट्रीब्यूशन, ठीक है, लास्ट क्लिक एट्रीब्यूशन। अब लास्ट क्लिक एट्रीब्यूशन का मतलब क्या है? सपोज, अ, आप 3-4 कैंपेन रन करो, एक कैंपेन का कीवर्ड है बाय शूज, एक कैंपेन का कीवर्ड है बेस्ट शूज, एक कैंपेन का कीवर्ड है शूज अंडर 500।
अब सपोज करो यूजर ने सबसे पहले सर्च किया बाय शूज और उसने आपके जूते देखे बट खरीदा नहीं। फिर यूजर ने सर्च किया बेस्ट शूज, फिर उसने आपका प्रोडक्ट देखा और खरीदा नहीं। फिर उसने सर्च किया शूज अंडर 500 और उसने आपकी एड पे क्लिक किया और जाके खरीद लिया। तो अब इसको क्रेडिट किसे मिले? अब अगर आप लास्ट क्लिक एट्रीब्यूशन करते हो, है ना, क्या करते हो, लास्ट क्लिक एट्रीब्यूशन, तो क्रेडिट मिलेगा लास्ट वाली क्लिक को जो कि थी बेस्ट शूज अंडर 500, ठीक है, उसे मिलेगा क्रेडिट, उसे एट्रीब्यूट करोगे आप सेल। अब इंडस्ट्री में मेजॉरिटी लोग लास्ट क्लिक एट्रीब्यूशन को ही मानते हैं, बाकी एट्रीब्यूशन को उतना ज्यादा वो इंपॉर्टेंस नहीं देते। बट आपको एक यूजर की पूरी जर्नी समझनी बहुत जरूरी है। आपको ये समझना बहुत जरूरी है कि लास्ट सेल करने से पहले यूजर ने कैसे कैसे इंटरेक्ट किया था, यूजर ने और किस कीवर्ड पे क्लिक किया था, क्योंकि अब जो सेल होती है, अब जो एक्विजिशन होती है, वो अब ऐसे नहीं होती कि किसी ने आपकी कीवर्ड सर्च किया और तुरंत जाके प्रोडक्ट खरीद लिया। फर्स्ट टाइम परचेजेस बड़ी कम होती हैं, ज्यादातर परचेजेस से पहले यूजर आपके बिजनेस के साथ, आपकी ads के साथ, आपकी मार्केटिंग के साथ मल्टीपल इंटरेक्शंस करता है, मल्टीपल एंगेजमेंट्स करता है। तो आपको ये जानना जरूरी है कि यूजर का कंप्लीट पाथ क्या है आपके साथ, जो उसने बिजनेस किया उसमें क्या-क्या स्टेप्स हैं जो उसने फॉलो किया है, किन-किन ads पे क्लिक किया है उसने, राइट। तो लास्ट क्लिक इज कौन सी लास्ट एड पे उसने क्लिक किया आपका प्रोडक्ट खरीदने से पहले। फर्स्ट क्लिक इज उसने फर्स्ट किस एड पे क्लिक किया था आपका प्रोडक्ट खरीदने से पहले। तो जब, जब उसने से आपका, अभी हमारे केस में क्या थे, तीन ads थी, तो फर्स्ट क्लिक पे क्या होगा कि सारा क्रेडिट किसको मिलेगा, पहले कैंपेन को मिलेगा, ना कि लास्ट कैंपेन को मिलेगा। So that is first click. Last click में लास्ट को मिलेगा। लीनियर में क्या होता है, सबको बराबर मिलता है, ठीक है। लीनियर में क्या होता है, सबको बराबर, तीन कैंपेन्स थी हमारी, तीनों को बराबर मिलेगा। Then time decay, time decay क्या है, जो आपका कन्वर्जन है उससे लेटेस्ट जो भी क्लिक है, है ना, उसको सबसे ज्यादा आपको क्या मिलेगा, क्रेडिट, और उससे पहले वालों को कम क्रेडिट मिलेगा। बट अगेन क्रेडिट इसमें भी सबको ही मिल रहा है, बट जो कन्वर्जन से सबसे क्लोज है क्लिक उसको ज्यादा मिल रहा है और जो सबसे दूर है उसे कम मिल रहा है। देन आखिरी एक है आपके पास पोजीशन बेस्ड। पोजीशन बेस्ड में क्या होता है, 40% पहले क्लिक को मिलता है, 40% लास्ट क्लिक को मिलता है और 20% जो है वो बाकियों में डिस्ट्रीब्यूट होता है, ठीक है जी। 40% पहले क्लिक को, 40% लास्ट क्लिक को, and the remaining 20% is distributed amongst the rest of the campaigns. So that is position based.
और लास्ट क्या है आपका, डेटा ड्रिवन, है ना। डेटा ड्रिवन में क्या होता है कि जो भी क्रेडिट है वो आपका जो भी पास्ट डेटा है आपके अकाउंट में, बेस्ड ऑन दैट वो डेटा जो है, वो जो एट्रीब्यूशन है वो क्रेडिट किया जाता है डेटा ड्रिवन के अंदर, है ना। और जो डेटा ड्रिवन है ये सब अकाउंट्स में अवेलेबल नहीं है, ये उन्हीं अकाउंट्स में अवेलेबल होता है जिसमें इनफ डेटा होता है, तो उसी में आपका डेटा ड्रिवन अवेलेबल होता है। सो, अगला सवाल ये है कि आप एट्रीब्यूशन मॉडल चेंज कैसे कर सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया बाय डिफॉल्ट, अ, ज्यादातर ads का एट्रीब्यूशन, ज्यादातर नहीं सभी ads का एट्रीब्यूशन मॉडल जो है वो लास्ट क्लिक ही होता है, और इंडस्ट्री स्टैंडर्ड भी यही है कि ज्यादातर लोग लास्ट क्लिक को ही मानते हैं। बट आपको अपनी कन्वर्जन देखने के लिए, पूरा साइकिल देखने के लिए आपको सारे, अ, नंबर्स देखने हैं, राइट। सो अगर आप जाओगे कन्वर्जन्स के अंदर और यहाँ पे आप देखोगे Google Ads परचेज एक कन्वर्जन है, यहाँ पे एट्रीब्यूशन मॉडल देखो है लास्ट क्लिक। अगर मैं इसे क्लिक करूं और, अ, लास्ट क्लिक की जगह मैं इसे कर सकता हूं जो भी मैं करना चाहूं। देख सकते हो आप यहाँ पे डेटा ड्रिवन अवेलेबल नहीं है, ये कह रहा है कि आपके पास इनफ कन्वर्जन डेटा नहीं है टू यूज डेटा ड्रिवन। सो ये अलग-अलग है, आपको हमेशा बाय डिफॉल्ट लास्ट क्लिक ही रखना है। Majority industry standard last click ही है, तो हमें लास्ट क्लिक यूज करना है। बट जब आप नंबर देखोगे तो एट्रीब्यूशन में जाके आप, अ, कन्वर्जन्स में देख सकते हो। देखो टॉप कन्वर्जन की ज्यादातर कन्वर्जन कहां से आई है, वो क्या पाथ रहा है। Then assisted conversion, assisted conversion is may be directly इस कैंपेन से सेल नहीं आई, बट इस कैंपेन ने हो सकता है कि कन्वर्जन में कहीं ना कहीं असिस्ट किया हो, है ना। So that is assisted conversion, ठीक है जी। सो ये था आपका अबाउट एट्रीब्यूशन मॉडलिंग, जो कि, अ, क्या होती है और आपने सीखा कैसे काम करती है और कैसे आप इसको चेंज कर सकते हो, ठीक है जी। Thank you so much for watching this lesson.